ओमिक्रॉन के लगातार बढ़ रहे मामले के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बच्चों के कोविड वैक्सीन और बुजुर्गों के लिए एहतियाती वैक्सीन यानी कि प्रीकॉशनरी खुराक दिए जाने की घोषणा की है, जिसके चलते यहां भारत ने और अधिक वैक्सीन खरीदने की तैयारी कर ली है। आपको बता दें कि कोवैक्स में अपनी हिस्सेदारी से भारत को लगभग 20 करोड़ खुराक मिल सकती है। ये सीरम इंस्टीट्यूट की कोविशील्ड वैक्सीन की खुराक होगी। स्वास्थ्य मंत्रालय के एक शीर्ष अधिकारी ने कहा कि यह हिस्सा कोवैक्स गठबंधन से यहां पर क्रमबद्ध तरीके से खरीदा जाएगा। भारत महामारी की शुरुआत से ही गरीब देशों को मुफ्त वैक्सीन उपलब्ध कराने में योगदान दे रहा है। इसके अलावा राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के पास करोड़ खुराक बाकी है। साथ ही सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और भारत बायोटेक को 20 करोड़ खुराक के ऑर्डर भी दे दिए गए हैं। उम्मीद की जा रही है कि ये सभी खुराक फरवरी 2022 तक उपलब्ध हो जाएगी। भारत के पास फिलहाल की अगर बात करें तो अंठावन करोड़ वैक्सीन उपलब्ध है।